बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? होप सो कि सब ठीक होंगे। तो हमने पेन वाला चैप्टर स्टार्ट किया था fundamental of nursing two subject का, तो जिसमें हम आज डिस्कस करेंगे acute pain and chronic pain के बीच में difference and what they are. Okay, सबसे पहले हम एक्यूट पेन के ऊपर आ जाते हैं कि एक्यूट पेन क्या है। Acute pain simply short time के लिए जो हमें पेन हो, सडन ऑनसेट या फिर किसी इंजरी या फिर किसी कंडीशन की वजह से जो हमें पेन होता है उसको हम सिंपली एक्यूट पेन कहते हैं। अब यहाँ पर देखते हैं क्या लिखा है। Acute pain is a type of pain. Acute pain pain का एक टाइप है जो कि टिपिकली क्या होता है, typically has a sudden onset and is usually caused by specific injury और कंडीशन। अब ये किसकी वजह से काज हो रहा है, मैंने बोला स्पेसिफिक इंजरी या फिर कंडीशन। अब एक्यूट पेन के लिए ये लाजमी है कि कोई ना कोई इसको स्पेसिफिक इंजरी हो या फिर कोई भी चोट लगे या फिर कोई भी कंडीशन हो जिसकी वजह से एक्यूट पेन होता है। ठीक है, बगैर किसी काज के एक्यूट पेन नहीं होता हमें। It serve as warning signal to your body. अब एक्यूट पेन क्या सर्व करता है, आपकी बॉडी को वार्निंग सिग्नल देता है कि something is wrong, indicating that something is wrong. अब वो सिग्नल क्या इंडिकेट कर रहा था कि बॉडी में समथिंग इज़ रॉन्ग। ठीक है, समझ आ रही है बात। Acute pain is generally short lived. अब यहाँ पर लिखा है शॉर्ट लिव्ड, शॉर्ट मीन्स थोड़े टाइम के लिए होता है, and can often often be linked to specific event such as cut, burn और सर्जरी। अब टिपिकली ये शॉर्ट टाइम के लिए होता है, ठीक है, लेकिन ये आ, किसी स्पेसिफिक इवेंट से हम इसको अगर लिंक करें तो कट का एक अलग सा एक्यूट पेन होगा, बर्न का अलग होगा और सर्जरी का अलग पेन होगा। ठीक है, तो ये उन पर डिपेंड करता है। It tends to resolve as the underlying issue और इंजरी हील्स। अब ये एक्यूट पेन क्या करता है, रिजोल्व करता है अंडरलाइनिंग इशू को और इंजरी हील हील करने में जो पेन होता है वो एक्यूट पेन होता है। ठीक है, and it usually respond well to treatment. अब एक्यूट पेन के लिए हमने कोई ना कोई ट्रीटमेंट लेनी ही होती है, वरना हमें एक्यूट पेन जो है वो कम नहीं होता। ठीक है, तो ये था सारा एक्यूट पेन। होप सो कि आपको एक्यूट पेन समझ आ गया होगा।
आगे चलते हैं Chronic pain के ऊपर। Chronic pain totally different है, टोटली ऑपोजिट है किसके? एक्यूट पेन के, ठीक है। वो कैसे देखते हैं अभी। Chronic pain is persistent and long lasting pain. Chronic pain क्या है? वो एक्यूट पेन क्या था? शॉर्ट लिव था, और क्रॉनिक क्या है? लॉन्ग लास्टिंग, बहुत ज़्यादा टाइम के लिए होता है। That persist for an extended period. अब ये बहुत ज़्यादा लंबे पीरियड तक चलता रहता है, typically more than three months. अब इसका एक टाइम पीरियड होता है जो कि कितना होता है? Typically more than three months, ठीक है। Unlike acute pain, chronic pain is not always directly tied to a specific injury or condition. अब जैसे एक्यूट पेन होता है कि उसने उसमें हमने क्या पढ़ा था कि कोई ना कोई इंजरी हो या फिर कोई ना कोई काज हो तो उसकी वजह से हमें एक्यूट पेन होता है। ऐसे बिला वजह एक्यूट पेन नहीं होता, लेकिन Chronic pain में ये ज़रूरी नहीं है कि वो हमेशा बंधा रहे कि कोई ना कोई इंजरी या फिर कोई ना कोई कंडीशन हो तो ही मैं होऊँगा, नहीं। Chronic pain totally opposite है एक्यूट पेन के। It can result from various causes including underlying medical conditions, nerve damage or ongoing issue like arthritis or back pain. ठीक है, अब इसमें क्या है, इसमें बहुत सारे ऐसे अंडरलाइनिंग काज हो सकते हैं जो कि हमें नहीं पता होता, ठीक है। नर्व डैमेज की वजह से एक्यूट पेन हो सकता है, क्रोन सॉरी Chronic pain हो सकता है, और कोई भी ऐसा ऑनगोइंग इशू है लाइक आर्थराइटिस, ठीक है। आर्थराइटिस मीन्स जॉइंट्स, जॉइंट्स में इन्फ्लामेशन आ जाना, ठीक है, जॉइंट की इन्फ्लामेशन होना या फिर बैक पेन, तो ये क्या है, सिंपली Chronic pain है, ठीक है। आगे चलते हैं। Chronic pain can be challenging to manage and often require ongoing treatment and lifestyle adjustments. अब एक्यूट पेन में हमें ऐसी कोई इंटरवेंशन वगैरह नहीं चाहिए होती थी, लेकिन Chronic pain में चैलेंजिंग हो सकता है कि हमें मैनेज करना होगा, ठीक है। और ऑफन ये ऑनगोइंग ट्रीटमेंट रिक्वायर करता है, अपना लाइफस्टाइल एडजस्ट करता है, ठीक है, क्योंकि Chronic pain जो है वो तीन महीनों से तीन साल तक भी चल सकता है, ठीक है। It can significantly impact a personal quality of life and may not always respond well to traditional pain relief methods. अब ये जो है सिग्निफिकेंटली बहुत ज़्यादा इम्पेक्ट करता है पर्सन की क्वालिटी के ऊपर, उसकी लाइफ के ऊपर। अब एक बंदे को बहुत ज़्यादा जो पेन होगा, बहुत ज़्यादा अरसे के लिए पेन होगा, तो उसकी लाइफ तो चेंज हो जाएगी, ठीक है। तो Chronic pain क्या करता है, इंसान की लाइफ को चेंज कर लेता है। And may always may not always respond well to traditional. अब वो हर वक्त जैसे पहले रिस्पॉन्ड करता था, अब वो उन पेन रिलीफ मेथड्स के मेथड्स के ऊपर वो उस उस तरीके का रिस्पॉन्ड नहीं करेगा जैसे पहले करता था। ठीक है तो ये था simply acute and chronic pain. Hope so कि आपको समझ आ गया कि एक्यूट पेन क्या है एंड Chronic pain क्या है। ठीक है तो मिलते कि मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत सारा ख्याल रखना।